नमस्कार दोस्तों आज हम इस वीडियो में क्लासे रिकाम आयत अधियाचों घान और घान मूल पस्नाली 16 मलवदू का क्विश्चन नमर दो समल करेंगें तो आई देखते हैं निमलिखित में से पर्तिक संख्या के लिए वह छोटी से छोटी संख्या बताएं जिसे से इस संख्या को भूरा करने पर तो आजिक पूर घं बन जाए इस परकार प्राप्तिपूर घं संख्या का घनमूर भी ज्याद करें पुस्टन नमर एध है । दो स्टाएं है तो 2 से कटाएं है दू एकंदू दो चखवारा सूने है तो सूने लिख देगें दू आठेशोला सुनिय हे तो सुनिय दिख देज्यगे कि दू चोवका याथ सुनिय हे तो सुनिय दिख देज्यगे दू ग्रीज़ तो सुनिय दिख देज्यं долго 2टरे नाव थो और सुनिय हो दू पचैस दस लेकिन 5 के समुह में नहीं है इसमें 5 मुठें करेंगे दो बार ततीन के सम्हों में हो जाएगा इसी लिए छोटी से छोटी संख्या बराबर पांच यूँए पांच बराबर परदीश आंसर हो जाएगा पूल भान संख्या बराबर 320 में 25 से गुवा करेगे तो 8000 हो जाएगा पूल भान संख्या ठीक है पुस्टेन माय की इस परकार प्रफान संख्या का घनमूल विव्याद करें, तो क्या करें में? आठ थी जाइगे घनमूल निकालेंगे, तो दू से खटायें गें तो दू चोगा आठ आठ अठ पर तिन सुने है तो चार पर तिन सुने लिग देगें, दू दूनी चार पर तीन सुने है तो तीन सुने लिख देजा 2 एकम 2, 2 पर 3 सुने है तो 3 सुने लिख देजा 2 पर 10, 10 पर 2 सुने है तो 2 वार सुने लिख देजा 2 दुने 4, 2 पर 10, 50 पर 1 सुने है तो 1 सुने लिख देजा 2 एकम 2, 2 दुने 4, 2 पर 10 यानी 8000 का अभधाज एकुमन कीए हैं तो चोब बर दूहाया है तो दूह दूह दो गोले आधान्मू निकाल रहे हैं तो घात में 3 अंदरूप आशाया हो जाएगा यहां भी क्या हो जाएगा घात में 3 अंदरूप हो जाएगा अंदरूप हो जाएगा तो घात में 3 अंदरूप में 3 अंदरूप के पावर 3 लिख देंगा यहां भी दूप हो जाएगा और दूप हो जाएगा दूप गूणे दूप गूणे पांच दू में दू से गूणा हो जाएगा बीश अंसर ठीक है यह हो जाएगा पर आप कुनद गंशंख्या का मने जाएगा कितना है बीश आंसर ठीक है क्युस्टन नंबर दो है एफजाश्टीनसों नगनेाच, इसका वाल गुर्षन करेगे, तो दूसरे कटयाएंगे, दूसरे कटेगा, तीरसे कटेगा, तीरसे कटेगा, तीरसे कटेगा, यह लिए तेरे सुभाद करेंगे अब तो भात रहा जाएगा जी तेरह हो जाएगा कि एक हजार तीन तुसा बावन का भाद इक रहा है तो तीन बार दो आया है तो तीन बड़िक देंगे जो गुने जो और दो बाद 13 250 के अबहाद इक खड़ मेंगे दोगोय दो ने किसमों में लेकिन different 3-amos कि पर्तिक संख्या के लिए वह चोटी से छोटी संख्या बात आए है कि इस कि इस संख्या को गुणा करने पर वह एक पुनघान बन जाये इसमें एक तेरे से गुणा कर देंगा देख्या हो जाएगा बन जाएगा इसलिए पूर्टी के पूर्टी के पूर्टी कांख्या बारबत क्या हो जाएगा जी किसा ते गुना किया है तेरे से किया है सच्छेरा हो जाएगा आइसा तर्था पूर्टी के पूर्टी कांख्या बारबर हो जाएगा तेरे से किसा पूर्टी के पूर्टी करें यहां कि यह जाएगा कि क्या कि पूर्गन संख्या हो जाएगा कि इस परकार पर आप पूर्गन संख्या का घनमूर भी जाद करें कि क्या करेंगे सत्रे हजार पान सच्छी हत्र का पूर्गन करेंगे तो दू से कटाएगे दू आठ सोल दू सत्य चाओद दू आठ सोल दू आठ सोल दू आठ सोल हो जाएगा दू स्द्धे नहीं कटेंगे तेषे कटाएगे तेरे 6 बहतेगा कीतना 7 बहतेगा 8 8 34 59 सी से क्या हो जाएगा 7 सकटम 10 में 17 kg क्यें दू सन्मात का जा फ्याएगा कि यह कि इसे रिखाप में फिन दूरूर्प हो जाएगा या मिचाँ जाएगा मात में फील अंडर रूफ़ हो जाएगा C's क्याँ के यह डेखते हैं कि दूब कोंए दूब कोंए 2 कि एकлекह कोंए 1 कि इस राद मैं तो इस रूरा के पावर 3 रिख देंगे इस राद मैं त्यरा विजा हो संभी होंए 1 तृट्या कोंए 2 फूरिक देंगे सब भी संसर हो जाएगा यानि और आप उन भन संख्या का भन भूल सब भी सो जाएगा ठीक है इसी परकार पुस्चन नमबर तेन चार और पांठ बनेगा ठीक है अगर यूद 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 पसंद आया हो तेनल को लाइप और सब्सक्राइब किजिएगा नाने बाद